आज हम लोग DAV class 6 का सोशल Science पढ़ने वाले हैं, जिसमें कि चैप्टर नंबर 7 को हम लोग स्टार्ट करेंगे। इस चैप्टर का टाइटल है India the land of monsoon climate. Chapter काफ़ी ज़्यादा लंबा है, इसमें बहुत सारे टॉपिक्स हम लोग को कवर करने हैं, इसीलिए इसको हम लोग अच्छे से 2 से 3 पार्ट में कंप्लीट कर लेंगे। ये फर्स्ट पार्ट है और अगर ये चैप्टर आपके स्कूल के सिलेबस में है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप कहेंगे तो इसके अगले पार्ट्स का वीडियो भी हम बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। अब आपको DAV GURU पर हर क्लास और हर सब्जेक्ट के वीडियोस मिल जाएंगे। अभी तक जितने भी चैप्टर्स को मैंने कंप्लीट करवा दिया है, सभी के वीडियोस को मैंने subject wise class wise arrange करके DAV GURU के PLAYLIST में डाल दिया है, तो एक बार आप PLAYLIST को ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और अगर आप पहली बार DAV GURU पर पढ़ रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले जो क्लासेस हैं उनका भी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। चैप्टर को शुरू करने से पहले जल्दी से हम लोग ब्रेन मैपिंग कर लेते हैं, ताकि इसमें कौन-कौन से टॉपिक्स हम लोग को पढ़ना है उसका एक ब्रीफ आइडिया हम लोग को मिल जाए। सबसे पहले तो हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे, उसके बाद हम लोग को पढ़ना है द सीजन्स ऑफ इंडिया के बारे में। इंडिया में मेनली 4 टाइप के सीजन्स होते हैं और चारों के बारे में डिटेल में हम लोग यहाँ पे देखेंगे। उसके बाद हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक होगा नेचुरल वेजिटेशन। इंडिया में कितने तरीके के प्लांट्स और ट्रीज पाए जाते हैं उसके बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट। हम लोग को फॉरेस्ट को क्यों बचा कर रखना चाहिए, इससे हमें क्या फ़ायदा है, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और सबसे अंतिम टॉपिक हमारा होगा वाइल्ड लाइफ, और उसके बाद ये पूरा चैप्टर हम लोग का कंप्लीट हो जाएगा। इस चैप्टर के टाइटल में ही एक वर्ड है जो कि है मानसून। तो सबसे पहले तो हम लोग को ये समझना पड़ेगा कि मानसून होता क्या है। आपको पता होगा कि हवा का डायरेक्शन किस तरफ होता है। गर्मी के दिनों में ये जो लैंड वाला पोर्शन है ना, इसका टेम्परेचर हायर होता है और ये जो समुद्र वाला पोर्शन है इसका टेम्परेचर लोअर होता है। और विंड का डायरेक्शन जो है ना, हमेशा लोअर टेम्परेचर से हायर टेम्परेचर की तरफ होता है। और इस कारण से यहाँ पर जितने सारे क्लाउड्स होते हैं ना, जितने सारे बादल होते हैं, वो सब उड़ कर उस हवा के साथ इंडिया के मेन लैंड के ऊपर चले आते हैं और यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है उसके कारण से, और इसी बारिश को हम लोग मानसून बोलते हैं। India is known as the land of monsoon climate. Bharat को हम लोग मानसून क्लाइमेट का भूमि कहते हैं क्योंकि यहाँ पर मानसून आता है। मानसून रिफर्स टू, मानसून का मतलब क्या होता है? द रेनी सीजन, यानी कि बारिश का मौसम को ही हम लोग मानसून बोलते हैं। The rain bearing monsoon winds blow from Indian Ocean. आपको पता है कि हमारे भारत के दक्षिण में इंडियन ओशियन है, हिंद महासागर है, वहाँ से मानसून विंड्स आते हैं, हवा आती है और अपने साथ बारिश को लेकर आती है। बहुत सारे बादल जो ऑलरेडी समुद्र के ऊपर बने होते हैं उसी को उड़ाकर इंडिया के मेन लैंड के ऊपर लेके आती है और उसके बाद यहाँ पर बारिश होती है। People of India eagerly wait for the arrival of monsoon. India के जो लोग होते हैं मानसून का बहुत बेसब्री से इंतजार करते हैं। क्यों करते हैं इंतजार? क्योंकि उस समय बहुत ज़्यादा गर्मी होती है इंडिया में, बहुत ही ज़्यादा ऑपरेसिव हीट होता है और इसी से रिलीफ के लिए, इसी से राहत पाने के लिए भारत के लोग मानसून का इंतजार करते हैं। The people are aware of the normal dates of arrival of monsoon. Bharat में मानसून कब आएगा उसका नॉर्मली डेट क्या होता है उसके बारे में भारत के लोगों को पहले से पता होता है। और इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है वेदर एक्सपर्ट्स। वेदर एक्सपर्ट्स जो होते हैं वो पहले से ही फोरकास्ट कर देते हैं, पहले से भविष्यवाणी कर देते हैं कि मानसून अराइवल का टाइम क्या होगा। If the monsoon arrives on time, अगर मानसून इंडिया में सही समय पर आ जाता है, people can expect a good crop, तो लोगों को बहुत अच्छी फसल मिलती है। लेकिन अगर मानसून सही समय पर नहीं आता है या बारिश की मात्रा नॉर्मल से कम होती है तो उसके कारण क्या होता है, उसके कारण से ड्रॉट कंडीशन क्रिएट हो जाता है, मतलब सूखा पड़ जाता है और उसके कारण लोगों का कंडीशन बहुत ही ख़राब हो जाता है, बहुत ही मिजरेबल हो जाता है। Thus the monsoon influences the life of the people of India to a great extent. और इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि मानसून का बहुत ज़्यादा इफेक्ट हमारे भारत के लोगों पर पड़ता है। मानसून जो वर्ड है वो कहाँ से आया था, इसका ओरिजिन क्या है, उसके बारे में यहाँ पर डू you know में हम लोग को बताया गया है। इसमें लिखा है कि जो वर्ड मानसून है ना, ये एक अरेबिक वर्ड से निकला है और वो अरेबिक वर्ड है मौसम। मौसम का मतलब होता है सीज़न। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको याद रखिएगा। आपको बहुत अच्छे से पता है कि हमारे इंडिया के नॉर्थ डायरेक्शन में हिमालयन रेंज है, उसके बारे में यहाँ पर नेक्स्ट पैराग्राफ में बताया गया है। The Himalayan chain of mountains protect India from chilly cold winds blowing from the northern polar region. हमारे नॉर्थ पोल से बहुत ठंडी हवा बहकर इंडिया की तरफ आती है, लेकिन हमारा जो हिमालयन चेन है ना, हिमालय पर्वत का जो श्रेणी है, वो उन ठंडी हवाओं को भारत में घुसने से रोक देता है और इसके कारण से हम लोग चिली कोल्ड विंड से बच जाते हैं। The Himalayas thus provide the whole of northern India warm climatic condition. और इसी कारण से हिमालय जो है हमारे नॉर्थ इंडिया को गर्म करके रखता है। देयरफॉर इसीलिए India is called a land of tropical monsoon climate. India का जो क्लाइमेट है वो ट्रॉपिकल है, मतलब उष्ण है, गर्म है, और उसके साथ साथ यहाँ पर मानसून भी आता है, इसलिए हम लोग इसको land of tropical monsoon climate बोलते हैं। Though the climate of India is tropical, India का क्लाइमेट जो है ट्रॉपिकल है, गर्म है, लेकिन फिर भी it reflects the diversity at regional level. लेकिन यहाँ पर हम लोग को फिर भी डाइवर्सिटी देखने को मिलता है, अलग अलग जगह पे आपको अलग अलग तरीके का क्लाइमेट फील होगा। The main reason is that, और इसका रीज़न क्या है, इसका रीज़न ये है कि इंडिया जो है एक बहुत ही बड़ा देश है, it is a very vast country extending from tropical zone to the temperate zone. ये ट्रॉपिकल जोन से लेकर टेम्परेट जोन तक फैला हुआ है, with the Tropic of Cancer passing through the middle of the country. और हमारे कंट्री के बीचों बीच ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी पास करता है। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में हम लोग को बताया गया कि साउथ इंडिया और नॉर्थ इंडिया में कैसा कैसा क्लाइमेट हम लोग को देखने को मिलता है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि in South India, South India में the climate is hot and humid. आपको हॉट यानी कि गर्म और ह्यूमिड क्लाइमेट देखने को मिलेगा।
ह्यूमिड हम लोग उस क्लाइमेट को बोलते हैं जहाँ पर हवा में वाटर वेपर प्रेजेंट होता है। तो यहाँ के हवा में वाटर वेपर भी प्रेजेंट होता है और यहाँ का हवा गर्म भी होता है। The coastal areas have moderate climate. Coastal area मतलब समुद्र के किनारे का जो एरिया होता है वो मॉडरेट होता है, मतलब ना ही वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा गर्मी लगेगा ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा लगेगा। इसी को हम लोग बोलते हैं moderate climate. As the ocean modifies the temperature, क्योंकि समुद्र जो होता है ना वही वहाँ के टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। The North India experiences extreme climate. अगर हम लोग नॉर्थ इंडिया की बात करें तो वहाँ पर एक्सट्रीम क्लाइमेट आपको देखने को मिलेगा, मतलब वहाँ पर गर्मी होगा तो बहुत ज़्यादा गर्मी होगा, अगर ठंडा होगा तो बहुत ज़्यादा ठंडा होगा। The summers are very hot and the winters are very cold. The mountain regions receive snowfall during winter. और नॉर्थ इंडिया में जो माउंटेन्स है, आपको पता है कि हिमालय है, यहाँ पर आपको स्नोफॉल भी देखने को मिलता है विंटर सीजन में। The night temperature in January sometimes drop to minus forty degree Celsius near Kargil in Kashmir. Kashmir में कारगिल है और वहाँ का टेम्परेचर जो है ना माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है, इतना ज़्यादा ठंडा हो जाता है। The desert of Rajasthan is hot during the day time and cold during the nights. आपको पता है कि राजस्थान का जो मैक्सिमम एरिया है वो डिजर्ट है, यानी कि रेगिस्तान है, और वहाँ का क्लाइमेट कैसा होता है वही आपको यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर आपको दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी फील होगा और रात में आपको बहुत ज़्यादा ठंडा फील होगा। The day temperature in May, मई का महीना जो होता है ना उसमें दिन का जो टेम्परेचर होता है shoots up to 50 degree Celsius at several places. Rajasthan में कई जगहों पर टेम्परेचर जो होता है मई के महीने में 50 डिग्री सेल्सियस को टच कर देता है, इतना ज़्यादा गर्मी पड़ता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो है वहाँ का क्लाइमेट कैसा होता है। नॉर्थ ईस्ट में कौन-कौन सा स्टेट आता है, जैसे कि असम हो गया, मणिपुर हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, त्रिपुरा हो गया, मेघालय हो गया, ये सब जो एरिया है यहाँ पे कैसा क्लाइमेट होता है। यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको हैवी रेनफॉल देखने को मिलेगा, खासकर जून से लेकर सितंबर के महीने में। Some places in Meghalaya, Meghalaya में कुछ जगहों पे have recorded rainfall over 1000 centimetre every year. हर साल 1000 सेंटीमीटर बारिश हो जाती है। 1000 सेंटीमीटर बहुत ज़्यादा होता है। हम लोग बारिश को मापते हैं सेंटीमीटर में और इसको मापने के लिए हम लोग एक डिवाइस यूज़ करते हैं, और वो कौन सा डिवाइस है आपको हम एक क्लास में बताए भी थे। तो अगर आपको नाम पता है कि रेनफॉल हम लोग किस डिवाइस से यूज़ करके मेज़र करते हैं, किस डिवाइस को यूज़ करके मेज़र करते हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। On the other hand the desert of Rajasthan gets very little rainfall. Rajasthan का जो डिजर्ट है वहाँ पर बहुत कम बारिश होती है। It remains almost dry throughout the year, और यहाँ पर हमेशा सूखा ही पड़ा होता है पूरे साल तक। तो यहाँ तक हम लोग इंडिया के क्लाइमेट के बारे में बहुत कुछ जान लिए। हम लोग देखें कि इंडिया का जो साउदर्न पार्ट है यहाँ पे आपको मॉडरेट क्लाइमेट देखने को मिलेगा, ना बहुत ज़्यादा गर्मी होगा ना बहुत ज़्यादा ठंडा होगा। इंडिया का जो नॉर्दर्न पार्ट है यहाँ का क्लाइमेट आपको गर्म देखने को मिलेगा, गर्मी के दिनों में बहुत ज़्यादा गर्मी यहाँ पे होता है और ठंडा के दिनों में यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंडा होता है।
हम लोग अगर north eastern part of India की बात करें तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा रेनफॉल होता है। बारिश जो मैक्सिमम रिकॉर्ड किया गया है वो है 1000 सेंटीमीटर इन वन ईयर। एक साल में 1000 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। और यहाँ पे हम लोग बात किए राजस्थान का कि यहाँ का क्लाइमेट कैसा है, तो राजस्थान में क्या होता है, दिन के समय में ज़्यादा गर्मी होता है। यहाँ पर यहाँ का जो एरिया है वो ज़्यादातर डिज़र्ट ही है, रेगिस्तान ही है। तो दिन के समय में यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और रात के समय में वहाँ पर ठंडी पड़ती है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे जिसका टाइटल है the seasons of India. India में कितने तरीके के सीजन होते हैं उसके बारे में यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पर लिखा है there is a annual cycle of seasons by which we can understand the climate of India in a better way. हमारे इंडिया में एनुअल साइकिल ऑफ सीजन चलता है, मतलब जितने भी सीजन हमारे इंडिया में है ना वो हर साल अपने आप को रिपीट करते हैं। हर साल वो सीज़न एक बार ज़रूर आता है। The weather expert have identify a cycle of four seasons. जो वेदर एक्सपर्ट है ना वो चार तरीके का सीज़न हम लोग को बताए हैं, जिसमें कि पहला कौन है, द कोल्ड वेदर सीजन, दूसरा है द हॉट वेदर सीजन, तीसरा है the season of advancing monsoon, और जो चौथा चौथा और सबसे अंतिम है the season of retreating monsoon. अब देखिए आप क्या पढ़े थे सीजन के नाम पिछले क्लासेस में, आप लोग पढ़े होंगे जूनियर क्लासेस में कि समर, विंटर, रेनी और स्प्रिंग। लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा सा टेक्निकल नेम इसका याद रखना है। सबसे पहला क्या है, द कोल्ड वेदर सीजन मतलब ठंडा का मौसम, हॉट वेदर सीजन मतलब गर्मी का मौसम, the season of advancing monsoon मतलब जब मानसून आता है उस समय क्या होती है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है, तो इस सीजन को हम लोग क्या बोल सकते हैं, रेनी सीजन। और उसके बाद क्या है, सीजन ऑफ रिट्रीटिंग मानसून, इस समय मानसून इंडिया से बाहर जाता है, थोड़ा मोड़ा बारिश होता है और उसके बाद इंडिया से मानसून चले जाता है, तो इसको हम लोग स्प्रिंग सीजन बोल सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ लेते हैं द कोल्ड वेदर सीजन के बारे में, यानी कि विंटर सीजन के बारे में। यहाँ पर बताया गया कि December, January and February are generally the months of cold weather throughout the country. Normally दिसंबर के महीने में, जनवरी के महीने में और फरवरी के महीने में पूरे देश में एक साथ ठंडी पड़ती है। The temperature in North India is low. इस समय नॉर्थ इंडिया का टेम्परेचर बहुत कम रहता है। The wind in this season blow from land to the sea. और इस सीजन में विंड का डायरेक्शन क्या होता है, लैंड टू सी होता है। अगर ये हमारे इंडिया का लैंड वाला पोर्शन हो गया तो यहाँ से सी की तरफ, समुद्र की तरफ हवा बहती है। Hence there are almost dry weather condition in large part of the country. और इसी कारण से इस समय भारत के अधिकतम भागों में आपको ड्राई वेदर कंडीशन देखने को मिलेगा। इस समय बारिश बहुत कम होती है इंडिया में। A little rainfall occurs in the northwestern plains caused by the western cyclonic disturbances from the Mediterranean Sea. इसका मतलब हुआ कि इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में हल्की फुल्की बारिश इस समय देखने को मिलती है और इसका रीजन है मेडिटेरियन सी में आने वाला साइक्लोन। इसी साइक्लोन के कारण हल्का फुल्का बारिश इस वाले एरिया में हम लोग को देखने को मिलता है। तो यहाँ तक हम लोग कोल्ड वेदर सीजन के बारे में पढ़ लिए। अब हम लोग को पढ़ना है हॉट वेदर सीजन के बारे में।
यहाँ पर लिखा है the duration of the hot weather season is from March to May. March महीना से लेकर मई के महीने तक आपको इंडिया में हॉट वेदर सीजन देखने को मिलेगा, गर्मी का दिन देखने को मिलेगा। The temperature begins to rise by the end of March. जैसे मार्च एंड होता है, होली ख़त्म होता है, उसके बाद टेम्परेचर जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। The sun is overhead and to the north of the equator. Sun जो है वो हमारे सिर के बिल्कुल ऊपर चले आता है और इक्वेटर के नॉर्थ डायरेक्शन में चले आता है। इक्वेटर के नॉर्थ डायरेक्शन में आ जाने का मतलब क्या हुआ, ये आपको तभी समझ में आएगा जब आप पिछले क्लासेस को अच्छे से पढ़े होंगे। तो इसको हम फिगर के थ्रू अच्छे से समझा देते हैं। गर्मी के दिनों में सन का इक्वेटर से ऊपर चले आने का मतलब क्या हुआ, उसको ध्यान से यहाँ पर समझिएगा। हम आपको बताए थे कि हमारा अर्थ जो है ना वो थोड़ा सा टिल्टेड है, हमारे अर्थ का एक्सिस बिल्कुल स्ट्रेट कुछ इस तरीके से नहीं है और उसी कारण से हमारे अर्थ का सीजन जो है वो चेंज होता है। यहाँ पर देखिए इस कंडीशन में दिसंबर वाले महीने में कैसा कंडीशन अर्थ का होता है वो यहाँ पे दिखाया गया है। दिसंबर में अर्थ का जो साउथ पोल होता है ना वो सन की तरफ झुका होता है और अर्थ का जो नॉर्थ पोल होता है वो सन से दूर झुका होता है और इसके कारण से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आपको ठंडा फील होता है, यहाँ पर बहुत कम हीट प्राप्त होता है हम लोग को। और जो हम लोग का साउदर्न पोर्शन है यहाँ पे आपको गर्मी फील होता है, यहाँ जितने सारे कंट्रीज़ है वहाँ पर गर्मी होता है। और हमारा जो इंडिया है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, आपको पता है। और अगर हम लोग मई जून के समय की बात करें तो हमारे अर्थ का कंडीशन कुछ इस तरीके का हो जाता है। नॉर्दर्न पोल जो है वो सन की तरफ झुक जाता है और साउदर्न पोल जो है वो सन से दूर हट जाता है और उसी कारण से हमारे इंडिया के ओवरहेड सन आ जाता है, मतलब इंडिया के लोगों के बिल्कुल सिर के ऊपर सन आ जाता है। और इसीलिए हम लोग यहाँ पे बोले कि सन जो है ना वो इक्वेटर के ऊपर चले आता है। पहले देखिए सन कहाँ था, इक्वेटर के नीचे था। ये जो बीचों बीच लाइन है इसी को इक्वेटर बोलेंगे ना। इक्वेटर के नीचे है सन इस सामने, लेकिन अब देखिए इक्वेटर के ऊपर आ गया सन इस सामने। May and June are the hottest month in the North India when temperature rises up to 45 degree Celsius in some places. मई का महीना और जून का महीना जो होता है बहुत ज़्यादा गर्म होता है नॉर्थ इंडिया में और इस समय टेम्परेचर जो होता है ना 45 डिग्री को टच कर जाता है। अगर हम लोग वेस्टर्न राजस्थान की बात करें तो यहाँ का टेम्परेचर तो 50 डिग्री तक छू जाता है, इतना ज़्यादा गर्मी यहाँ पे पड़ने लगता है। और इसके बारे में तो हम लोग पहले भी बात किए थे। The hot and dry winds blow in the entire northern plain, these winds are called loo. Northern plain हम लोग इस वाले एरिया को बोलते हैं और इस समय यहाँ पे बहुत गर्म हवाएं बहती है और उसी गर्म हवा को हम लोग क्या बोलते हैं, लू कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि व्हाट इज़ लू, तो आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका आंसर लिखना होगा। अब हम लोग तीसरे सीज़न की बात करते हैं जो कि है द एडवांसिंग मानसून, मतलब मानसून आने के समय जो सीज़न इंडिया में रहता है उस समय कैसा कंडीशन होता है इंडिया में, उसी के बारे में यहाँ पर हम लोग को पढ़ना है।
मानसून एडवांस करने का मतलब हुआ कि मानसून इंडिया में घुसना। कैसे आता है मानसून इंडिया में? आपको पता है कि गर्मी के समय में विंड का डायरेक्शन कुछ इस तरीके का होता है और इसी विंड के कारण यहाँ पर जितने सारे क्लाउड्स होते हैं ना, सब उड़कर इंडिया के मेन लैंड के ऊपर चले आते हैं और इसी को हम लोग बोलते हैं एडवांसिंग मानसून। मानसून का आना इसी को हम लोग बोलते हैं। अब यहाँ पर लिखा है जून टू सितंबर, जून से लेकर सितंबर तक is the period of this season. इसी समय मानसून इंडिया में आता है, जून से लेकर सितंबर के बीच में। The wind reverse their direction and begin to blow from south west to north east. इस समय विंड का डायरेक्शन उल्टा हो जाता है और ये साउथ वेस्ट डायरेक्शन से नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन की तरफ कुछ इस तरीके से बहने लगते हैं। पहले विंड का डायरेक्शन क्या था? पहले ठंडा के समय विंड का डायरेक्शन कुछ इस तरीके से था। आपको हम बताए हैं कि विंड जब भी बहता है ना, तो लो टेम्परेचर वाले एरिया से हाई टेम्परेचर वाले एरिया की तरफ बहता है। ठंडा के समय में ना यहाँ का टेम्परेचर कम होता है और समुद्र के ऊपर का टेम्परेचर जो होता है ना वो ज़्यादा होता है। इसी कारण से ठंडा के समय में विंड का डायरेक्शन ये होता है। लेकिन अब एडवांसिंग मानसून के समय विंड का डायरेक्शन रिवर्स हो जाता है, कुछ इस तरीके से विंड का डायरेक्शन हो जाता है। They blow from sea to land and have a lot of moisture. ये समुद्र से ज़मीन की तरफ बहते हैं इस समय हवा, और इसमें बहुत ज़्यादा नमी होती है, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है। ये अपने साथ बादल को उड़ा कर इंडिया के मेन लैंड के ऊपर लेके आते हैं। It is the season of monsoon rain. इसी सीजन को हम लोग मानसून रेन का सीजन बोलते हैं। The wind enter the southern tip of India in the first week of June. सबसे पहले बारिश कहाँ से एंटर करती है? साउदर्न टिप ऑफ इंडिया से, मतलब इंडिया के साउदर्न पार्ट से एंटर करती है। फर्स्ट वीक ऑफ जून के, जून के पहले सप्ताह में मानसून इंडिया में घुसता है। एंड ग्रेजुअली, और धीरे धीरे मूव टुवर्ड्स नॉर्थवर्ड, और नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ ये बढ़ने लगता है। And spread over the whole country within a month, और एक ही महीने में पूरे कंट्री में ये फैल जाता है। Mawsynram in Meghalaya is the wettest place in the world. पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा वेटेस्ट, सबसे ज़्यादा बारिश किस जगह पे होती है वो आपको बताया गया है। मौसिनराम जो कि मेघालय में है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। मानसून के कारण भारत के लोगों पर क्या इफेक्ट पड़ता है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे इसके बारे में पूछा जा सकता है, तो इसको अच्छे से समझिएगा। यहाँ पर बोला गया है the monsoon season affects the lifestyle and economic activity of the people throughout India. जैसे मानसून इंडिया में घुसता है ना, तो लोगों का लाइफस्टाइल इसके कारण चेंज होता है और इकोनॉमिक एक्टिविटी भी चेंज होता है। इकोनॉमिक एक्टिविटी मतलब पैसा कमाने के लिए जो भी काम लोग करते हैं ना, उसको हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलते हैं, और इस पर भी मानसून का इफेक्ट पड़ता है। The farmers all over India start their agricultural activities with the onset of monsoon. Bharat के जितने भी किसान हैं सभी मानसून को देखकर ही, मानसून के हिसाब से ही एग्रीकल्चर यानी कि खेती करना शुरू करते हैं।
The first rain of the monsoon is welcomed with joy in every part of the country. Monsoon के कारण जो पहली बारिश आती है उसका सब लोग वेलकम करते हैं, क्योंकि मानसून के कारण सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसान को होता है। टाइमली रेनफॉल, अगर मानसून के कारण समय पर बारिश होती है, helps in getting a good harvest, तो इसके कारण फसल बहुत अच्छी होती है। अब हम लोग सबसे अंतिम टाइप के सीजन के बारे में पढ़ लेते हैं, जो कि है द रिट्रीटिंग मानसून। मतलब मानसून इंडिया से जब बाहर जाता है तो उस समय कैसा कंडीशन इंडिया में होता है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। मानसून आने के समय विंड का डायरेक्शन कुछ इस तरीके का होता है, लेकिन रिट्रीटिंग मानसून में विंड का डायरेक्शन अपोजिट हो जाता है, रिवर्स हो जाता है, क्योंकि जो विंड इधर से गया था ना वही हिमालय से टकरा कर वापस चले आता है, और इसी को हम लोग बोलते हैं retreating monsoon. The monsoon wind start retreating from the northern plains. Monsoon का जो विंड होता है वो नॉर्दर्न प्लेन से घूम कर वापस जाने लगता है। When temperature begins to fall, जब टेम्परेचर गिरना शुरू हो जाता है, in the months of October and November. October और नवंबर के समय में आप देखिएगा कि ठंडा शुरू हो जाता है, जैसे छठ पूजा आता है उस समय, और इसी के साथ साथ रिट्रीटिंग मानसून शुरू हो जाता है, मतलब मानसून का जो हवा होता है वो इंडिया से बाहर निकलना शुरू हो जाता है। They retreat from the whole country by the end of November, और नवंबर एंड होते होते पूरे देश से मानसून का जो विंड होता है वो बाहर निकल जाता है। The weather in North India becomes clear, इस समय नॉर्थ इंडिया का वेदर क्लियर हो जाता है, बट हाई ह्यूमिडिटी, लेकिन इस समय एयर में बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी होता है, makes it very oppressive and sultry, और इसके कारण से जो हवा होती है बहुत उमस भरी होती है, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम इस समय फेस करना होता है। During this season the eastern coast of South India receives rainfall from the tropical cyclone coming from Bay of Bengal. इस समय साउथ इंडिया के ईस्टर्न पार्ट में, यानी कि इस वाले एरिया के बारे में बात किया जा रहा है, यहाँ पे बारिश आपको देखने को मिलेगा। और इस बारिश का कारण क्या होता है? इस बारिश का कारण होता है बे ऑफ बंगाल में आने वाला साइक्लोन। यहाँ पर जो साइक्लोन आता है ना, उसी साइक्लोन के कारण ये सब एरिया में आपको बारिश देखने को मिलता है। तो फाइनली इस चैप्टर के यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को हम लोग पढ़ लिए। इसके बाद जितना सारा टॉपिक बचा ना उसको हम लोग आने वाले पार्ट्स में पढ़ लेंगे। अगर आपको इसका पार्ट टू और थ्री भी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। अगर आप कहेंगे तो हम उस पार्ट को भी बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। अभी तक सोशल Science के जितने सारे चैप्टर्स को मैंने कंप्लीट करवा दिया है उनके वीडियोज़ को देखने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और इसके बाद वाले पार्ट को देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।